नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं कसी संसार चैनल अगर आप यूटुब पर पहली बार आए हैं तो चैंबर को सबस्क्राइब करें और बेल आइकन जरूर दमाएं अगर आप फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें या तो फालो करें और बेल आइकन उसमें भी जरूर्द दमाएं दोस्तो आज हम बात करेंगे टाउप फाइफ मुर्गियां जो अंडे में सबसे जाबाद देती हैं तो पांच सबसे जाजा अंडendenे वाली मुर्गी कौन सी है तो इस हिसाब से आप इस वीडियो को देखेंगे सबसे पहले बात करते हैं मुर्गियां जो पांच वी रीड हमारे पास हैं अंडे देने वाली उनमें पांच भी वी और चव्ती तीसरी दूसरी और पहली breed इस क्रम में हम मुर्गियों के बारे में बताएंगे तो उनकी जो production है वहाँ पे खान पाथ भार और उनकी breed पर डिपन करता है तो चलते हैं सबसे पहले breed पर बात कर लेते हैं तो जो सबसे पाचवे नमबर पर आती है मुर्गी की ब्रीड वो है ग्राम प्रिया इसक्रीन पर आप देख पा रहे हैं इसका चिक्स अगर आप लेना चाहते हैं तो यहां लगबग 40-50 रुपए पर पीस पड़ता है और वंडे का चिक्स रहता है अंडा देना स्टार्ट करती है 140-150 दिन बाद और इसके एक साल में अंडे का जो इसका प्रोडक्शन है वह ओसतन 200-230 अंडे का है और इसका अंडे का वजिन 40-50 करम रहता है और मुर्गी का वजिन 14-16 हो जाता है तब यहां डा देना स्टार्ट कर देती है मां दोस्तों मार्केट में अंडे का इसका जो रेट है वह पांच से बस रुपए Chemistry हिसाब से अराम से एकिन मार्केटिंग में एक के मार्केटिंग में बिग जाता है और इसका कलर लिए हैं धार्ट तो आप पांच मुण मुर्गी के बारे में जयानकारी प्राप्ट कर चुकी है उसका नाम है ग्राउम प्रिया चौथे नंबर पर जो मुर्गी आती है उसका नाम है अस्ट्र लॉप यह आस्ट्रेविया की ब्रीड है और अगर आप इसके प्रोडक्शन की बात करें तो चलते हैं इसके चिक्स की रेट की तरफ दोस्तों अगर इसका आप चिक्स लेना चाहते हैं तो यह भी 40-70 रुपए पर चिक्स रुपड जाएगा डे ओल्ड का तो इसका चिक्स का रेट यही 40-70 रुपए है अगर आप देखेंगे कि यह एंड कितना दिन बाद मतलब कितना अंडा कितने दिन बाद स्टार करती है तो 140-150 दिन बाद यह अंडा देना चालू कर देती है इसका अगर देखा जाए तो एक साल का प्रोडक्शन मूरा 230-260 अंड का रहा है लेकिन कोई-कोई मूरगी इस्पेसली 300 अंडे तक गई है ऐसा मैं सुना है लेकिन मैं इंस्ट्रूमेंशन नहीं कर सकता क्योंकि इसका जो अफिसली रिकार्ट 230-260 है और इसके अंडे का जो वजन है उसकत 50-60 ग्राम ही रहता है मुरगी का वजन 1500-1600 ग्राम हो जाने पर यह अंडा दिना स्टार्ट कर देती है अब आते हैं अंडे के रेट की बात करते हैं तो 5-10 रुपे इसका रेट रहता है कॉमर्सली और रिटेल में दूनों मिला करके देखा जाए तो और इसका कलर है तो उसनों ब्लैक लेकिन यह बिल्कुल देखने में कड़कनास की तरह लगती है चलिए इसकी अब इसकी अलग पहचान बता देता हूं इस के प्रोडक्शन की तो पूरा इसका डेटेल देखते हैं तो चिक्स का जो रेट है इसका भी 40-70 रुपे के हिसाब से लगबग मिलता है पर एक डे उल्ट का चिक से मिल जाता है और अगर यह बात करें किपमे दिनों में अंडा देना स्टार्ट कर देती है तो यह 150 से 170 दिन में अंडा देना स्टार्ट कर देती है ağa आ एक साल में इसका अंडे का प्रोड़क्शन 240-290 अंडे का है और मुर्गी का वजन अगर बात करें मुर्गी के वजन की किसने वजन पर अंडा स्टार्ट कर देती हैं तो वह 1400 ग्राम से लेकर के 1600 ग्राम के बीच का रेशियो रगता है और इसका अंडे का वजन जो है 50-60 ग्राम रहेगा और इसके अंडे का रेट 870 रुपया आराम से हमको रिटेल में और थोग में मिल जाता है और इसका कलर डार्क ब्राउन होता दोस्तों दूसरे नंबर पर जो हमारी ब्रीड आती है वह आप स्क्रेंट पर देख रहे हैं आराई यार बहुत है प्रसिते ब्रीड है अगर बात करें तो इसके डिटेल की तो इसका चिक्स जो है 45-70 रुपय के बीच में आसानी से मिल जाता है अच्छी ब्रीट का डे वर ग्राम का सतन रहता है और इसके एक मुर्गी का वजन जो होता है अंडा देने तक अंडा देने स्टार्ट करने तक इसका मुर्गी का वजन 15-1700 ग्राम तक हो जाता है तब या अंडा देना स्टार्ट कर देती है और इसके रेट अंडे की बात करें तो साथ से बस रुपया तो करने डिटेल में आराम से आप इसको बीच सकते हैं इसका कलर जो है जामनी जाबातर ब्राउन पाई जाता है इंडिया में लेकिन जामनी कलर भी है और ब्राउन दोनों कलर में भी पाई जाती है आप हम बात करने जा रहे हैं जो सबसे ज़इदा अंडा देने वाले मुर्ग और उस टाइम इसका वजन अगर अंडा शुरू करें तो कि इतना वजन होना चाहिए तो तेरा सो से पंदरा सो ग्राम तक इसका वजन हो जाता है तब यह जो है अपना अंडा दिना स्टार्ट कर देती है और इसके अंडे का रेट जो है तीन से पांच रुपए में आराम से जाता है रिटेल एंड फॉर्क मार्केट में जो आप बजारों में अंडे देखते हैं वह इसी के अंडे हैं तो किसा साथियों कैसी रही आप हमें बताएंगे दोस्तों यह प्रोडक्शन कम ज्यादा हो सकता है या कोई ऐसा नहीं कि जितना मैंने बता है उतना देगी आपने खान पान पर डिपेंड करता है आप इसको किस तरह से पालते हैं उस पर डिपेंड करता है मुर्गी की ब्रीट पर डिपेंड करता है कई मायने हैं जिसके आप इसके प्रोडक्शन की बात कर सकते हैं लेकिन यह सबसे ज़्यादा आंडे देने वाली पांच मुर्गियां है तो अन्त तक देखने के लिए धन्यवाद नमस्कार के साथियों